2019 से हमने देखा था कि आपके पिताजी मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने एक कोशिश तो की थी सबको अपने साथ इकट्ठा करने की, अपने लीडरशिप में इकट्ठा करने की। काफ़ी सारे ऑपोजिशन के नेताओं से वो मिले भी थे, पर वो फ्रंट एक तरह से खड़ा नहीं हो पाया, जबकि इन 26-28 पार्टीज की एक फ्रंट जो है वो सामने उभर कर आ गई है, तो इंडिया वर्सेस एनडीए बन गया है अब ये पूरा।
देखिए पौलोमी जी, हमारे नेता KCR जी का मानना यह है कि ये फ्रंट काम नहीं करेंगे, क्योंकि हमने बहुत सारे बार ये फ्रंट्स को फेल होते हुए देखा है। इलेक्शन से पहले जुड़ते हैं, इलेक्शन के बाद बिगड़ता है, कई फ्रंट तो बनने से पहले बिगड़ते हैं। इसीलिए हमने टीआरएस पार्टी को स्टेट पार्टी से नेशनल पार्टी में, टीआरएस से BRS में बदलाव किया है, ताकि एक पार्टी के जिम्मेदारी हो लोगों के प्रति। अगर ये फ्रंट में सारे रीजनल फोर्सेस एक या दो नेशनल पार्टीज के पीछे खड़े होती है तो देश में हमने देखा है लगातार नुकसान होता है। एक इंडिपेंडेंट पार्टी को मेजॉरिटी मिलती है कभी तो वो एडवांटेज होता है अलग अलग लॉस पास करने के लिए। इसीलिए टीआरएस से हम BRS बने हैं, इसीलिए हम तेलंगाना से लेकर देश भर के हर एक इश्यू पे बात करना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, लोगों का दिल जीतना चाहते हैं। तो ये फ्रंट्स काम नहीं करेंगे, ये हमारा मानना है। इसीलिए हम ना तो इंडिया के दल में हैं, ना तो एनडीए के दल में हैं।
मैम, आखिरी सवाल, Sanatana Dharma इस विषय को लेकर काफी सारा विवाद हो रहा है इस वक्त, इस विषय पर आपकी क्या मत है?
जी, ये बिल्कुल गलत है जो डिस्कशन हो रहा है, क्योंकि एक दल चाहती है कि डिस्कशन को उठाया जाए, लोगों को बहकाया जाए और इलेक्शन में फ़ायदा उठाया जाए। हम तेलंगाना मॉडल में, तेलंगाना स्टेट में BRS पार्टी के तरफ से ये मानते हैं कि धर्म बहुत पर्सनल मामला होता है, आस्था एक बहुत पर्सनल चीज़ होती है। तो अपने अपने घरों में, अपने अपने दिलों में जो करने वाली बातें होते हैं उसको पब्लिक करके पब्लिक को बहकाने में किसी का फ़ायदा नहीं है, इससे देश का तरक्की नहीं होने वाला है। तो हमें लगता है ये चर्चा किसी को भी नहीं आगे बढ़ाना चाहिए, ना BJP को ना एनडीए को। दूस, एक दूसरे के रिलीजन को इंसल्ट करके जो चंद वोट ले जाना चाहते हैं उनको सबक सिखाने का वक्त आया है। अगले इलेक्शन में मैं जनता से यही रिक्वेस्ट करती हूँ, जो न्यूट्रल दल है, जो तरक्की के बारे में सोचती है, जो देश के डेवलपमेंट के बारे में सोचते हैं, जो संपूर्ण विकास चाहते हैं, उनका साथ दीजिए। ऐसा रिलीजन के नाम लेके आपको बहकाने वालों को सपोर्ट करके गलती मत करिए।